Hello everyone, welcome back. This is Rohit Semwal. आशा करता हूं कि आप लोग सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और अपनी अपनी जगह पे महफूज होंगे। तो आज तक की जो यूट्यूब की जर्नी है ना, उसके बारे में बात करूं तो मैंने कभी सोचा नहीं था कि मैं कभी वीडियो बनाऊंगा यूट्यूब पे, या कभी मैंने ऐसा सोचा भी नहीं था कि मेरा कोई चैनल होगा यूट्यूब पे। फर्स्ट वीडियो मैंने जब Government-e-Marketplace के ऊपर अपने चैनल पे बना के डाला था, तो उसके पीछे रीज़न खाली यही था कि मैं देखता था कि लोगों के अंदर लैक ऑफ नॉलेज है। हालांकि मैं भी कोई इतना बड़ा एक्सपर्ट नहीं हूँ, मैं भी डेली बेसिस पे सीखता हूँ। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि मुझे सारी चीज़ें आती हैं, बट जो चीज़ें मेरे को आती हैं मैं ट्राई करता हूँ आप लोगों के साथ शेयर करने की। तो इस चैनल पे भी वीडियोस डालने का यही मोटिव था कि जितनी भी इंफॉर्मेशन मेरे को पता है या फिर जो भी नॉलेज मेरे को है वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूं और जितने ज़्यादा लोगों को हेल्प कर सकूं अपने चैनल के थ्रू करूं। धीरे धीरे मैंने वीडियोस डाली, उनका रिस्पॉन्स अच्छा आया, आप लोगों ने बहुत सारा ढेर सारा प्यार दिया। किसी ने ये बोला कि सर आप बहुत अच्छा समझाते हो, किसी ने ये बताया कि सर आप बहुत अच्छी प्रेजेंटेशन देते हो, किसी ने ऐसी ऐसी चीज़ें बताई जो मेरे बारे में खुद मेरे को नहीं पता थी। और ये जो जर्नी है दो तीन सालों की, मुझे पता ही नहीं चला कि मैं किस तरीके से इतने आगे पहुंच गया। और आज मैं देखता हूं अपने चैनल पे तो मोर देन हंड्रेड वीडियोस मैंने बना के अपने चैनल पे डाल दिए हैं। खाली आप लोगों के प्यार से ही ये संभव हो पाया है, वरना मैंने कभी नहीं सोचा था कि मैं कभी यूट्यूब पे अपना वीडियो बना के डालूंगा। ना ही मैं कोई यूट्यूबर हूं, ना ही मेरा कोई ऐसा मोटिव था कि मैं कभी यूट्यूबर बनूंगा, या फिर ना ही मैंने कभी सोचा था। आज भी आज भी मैं अपने आप को यूट्यूबर नहीं बोलता। जितनी भी वीडियोस मैं बनाता हूं खाली इस पर्पज से बनाता हूं कि जो भी मेरे को नॉलेज है मैं आपके साथ शेयर करूं। और अगर मेरी वीडियो को देख के अगर कोई एक बंदा भी आ, उसको समझ के अपने लिए कोई एक ऑर्डर ले लेता है या फिर अपना कोई काम कर लेता है, तो वो मेरा वीडियो बनाने का जो पर्पस है ना, वो सक्सेस है। तो मेरे को खाली इतना सा ही मोटिवेशन है कि जो भी मैं वीडियोस बनाता हूं उसमें देख के अगर कोई हेल्प लेना चाहता है, किसी को इन्फॉर्मेशन चाहिए और मैं अगर उस पर्पस को सॉल्व कर पा रहा हूं तो मेरे लिए वही सक्सेस है। अपार्ट फ्रॉम दिस मेरा कोई ऐसा इंटरेस्ट नहीं था कि यूट्यूबर पे यूट्यूबर बनना है मेरे को, या फिर यूट्यूब पे एक ऑडियंस क्रिएट करनी है अपने लिए, ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। Over the period of time मैं वीडियो बनाता चला गया, आप लोगों का प्यार मिलता चला गया, तो आज एक कम्युनिटी भी मेरे साथ जुड़ गई है जो मेरे वीडियोस को देखते हैं और मेरे काम को अप्रिशिएट करते हैं और बताते हैं कि सर आपकी वीडियोस अच्छी हैं, आप जो नॉलेज शेयर करते हैं वो अच्छी है। तो मेरे को जो भी नॉलेज है वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूं। हमेशा से मेरा मोटिव ये था कि आप लोगों को सही चीजें पता लगे। जब भी आप कोई काम करने जा रहे हैं तो आपको पता रहे कि सही रास्ता क्या है, क्योंकि अपनी पर्सनल लाइफ या फिर अपनी पर्सनल बिजनेस लाइफ में भी मैं एक ही चीज को अपनाता हूं कि हमें हमेशा सही रास्ते पे जाना है और सही रास्ते का पता होना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो एक स्टेप मैंने दो साल पहले लिया था कि जहां पे मैंने एक फ्री ट्रेनिंग कोर्स रन किया था अपने यूट्यूब चैनल पे, जहां पे मैंने अपने GeM के रिलेटेड छोटी-छोटी वीडियोस बना के हर एक मेन मेन टॉपिक्स पे जो बना के मैंने डाली थी, वो मैंने एक प्लेलिस्ट बना के अपने यूट्यूब चैनल पे उसे शेयर किया था। तो आज की बात करूं तो वो प्लेलिस्ट आउटडेट तो नहीं बोलूंगा, बट क्योंकि GeM काफी अपग्रेड हो गया है तो बहुत सारी फंक्शनैलिटीज उसमें से चेंज हो गई हैं, बहुत सारी फंक्शनैलिटीज ऐड हो गई हैं, बहुत सारी चीज़ें जो पहले थी वो अब दूसरे तरीके से होती हैं। साथ ही साथ मैंने ये भी एक्सपीरियंस किया कि मतलब अभी भी जो लैक ऑफ अवेयरनेस है, लोगों को पता ही नहीं है कि क्या चीज़ वो कर सकते हैं और क्या चीज़ वो नहीं कर सकते, या फिर किसी भी एक चीज को सही तरीके से करने का रास्ता क्या है, किस चीज का क्या मतलब है, कौन सी चीज Government-e-Marketplace पे किस पर्पस के लिए बनाई गई है, वो भी लोगों को नहीं पता है। अब क्योंकि लोगों को नहीं पता है तो इसकी वजह से ना कई लोग मैं देखता हूं कि फ्रॉड का शिकार भी हो जाते हैं क्योंकि नॉलेज नहीं है। कभी कोई गलत बताता है तो उसे सही मान लेते हैं क्योंकि उनको तो, उनके लिए तो वही सही है ना जो उन्हें बता रहा है, क्योंकि उन्हें तो बिल्कुल भी नॉलेज है ही नहीं। तो जो बंदा उन्हें गलत भी बताता है ना तो वो समझते हैं कि नहीं ये सही बता रहा है। तो मैंने ऐसा सोचा है आप लोगों के प्यार से हम लोग क्या करेंगे कि मैं एक दोबारा से एक फ्री ट्रेनिंग कोर्स मैं एक रन करने वाला हूं अपने चैनल पे, जहां पे मैं Government-e-Marketplace से रिलेटेड एक छोटी सी छोटी डिटेल, मतलब पहले वाला जो मेरा ट्रेनिंग कोर्स था उसमें मैंने मेन मेन टॉपिक्स पिक करके उनके ऊपर वीडियोस बनाई थी, बट मेरा ऐसा मोटिव है इस बार कि मुझे चाहे सौ दिन लगे, सौ वीडियोस बनानी पड़े दोबारा से, बट अब इस ड्राइव में ना मैं हर एक छोटी सी छोटी डिटेल कवर करने वाला हूं और ट्राई करूंगा आपको Government-e-Marketplace के बारे में हर एक जानकारी देने के लिए। ये मैं आप लोगों से वादा करता हूं कि जो भी इंफॉर्मेशन मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा वो हंड्रेड परसेंट सही होगी। मतलब ऐसा नहीं कि आ, मैंने कुछ भी बोल दिया, आपने कुछ भी समझ लिया, मैं गलत बता रहा हूं तो आप भी गलत समझ रहे हैं और उसको वैसे ही कर रहे हैं। जो चीज सही होगी वही इंफॉर्मेशन आप लोगों तक पहुंचाई जाएगी। हर एक फंक्शनैलिटी किस तरीके से Government-e-Marketplace के ऊपर बनाई है, बनाई गई है, उसका क्या रीजन है, उसके पीछे क्या लॉजिक है, कैसे आप उसको यूज करके अपना बिजनेस Government-e-Marketplace के ऊपर कर सकते हैं, कौन सी ऐसी चीजें हैं जो आपको ध्यान रखनी है जब आप Government-e-Marketplace के ऊपर वर्क करते हैं, वो इन आने वाली वीडियोस में मैं एक छोटी सी छोटी डिटेल और बड़ी सी बड़ी डिटेल मैं कवर करने वाला हूं।
तो ये जो वीडियोस है ना, उन लोगों को हेल्प करेंगी जो Government-e-Marketplace को एज अ करियर लेना चाहते हैं, जो Government-e-Marketplace पे ऊपर बिजनेस कर रहे हैं बट काम किसी और से करवा रहे हैं। तो जब आप काम किसी और से करवा रहे हैं ना, क्योंकि आपको तो नॉलेज है नहीं, अगर वो बंदा बोल रहा है नहीं हो सकता तो आपने मान लिया नहीं हो सकता। तो मेरा ये समझना है कि आपको पता होना चाहिए कि जिससे भी आप कम काम करवा रहे हैं, मैं चाहता हूं कि आप लोगों का बिजनेस इतना बढ़े कि आप हमेशा किसी ना किसी रिसोर्स से काम कराएं, बट एटलीस्ट आपको पता होना चाहिए कि जिससे आप काम करवा रहे हैं वो सही बोल रहा है कि नहीं बोल रहा। तो जो बिजनेसमैन जो काम कर रहे हैं ऑलरेडी Government-e-Marketplace के ऊपर और किसी और से काम करा रहे हैं बट उनको खुद नॉलेज नहीं है कि Government-e-Marketplace किस तरीके से वर्क करता है, तो उनको ये वीडियोस हेल्प करेंगी। साथ ही साथ जो ऐसे लोग हैं जो Government-e-Marketplace या फिर गवर्नमेंट बिजनेस में अपना जो बिजनेस है ग्रो करना चाहते हैं या फिर स्ट्रेच करना चाहते हैं या फिर एक्सपैंड करना चाहते हैं या फिर जिन्होंने आज तक गवर्नमेंट बिजनेस नहीं किया है और वो चाहते हैं कि गवर्नमेंट बिजनेस में एंटर करें, तो उनको भी ये वीडियोस काफी हेल्प करेंगी। इन वीडियोस में हर एक छोटी सी छोटी डिटेल मैं कवर करने वाला हूं। साथ ही साथ उन उस हर बंदे को मेरी वीडियोस हेल्प करेंगी जो भी Government-e-Marketplace से जुड़ा है और Government-e-Marketplace से रिलेटेड कोई भी काम करता है। तो मैं ट्राई करूंगा, देखिए कमिटमेंट तो नहीं कर सकता कि रोज एक वीडियो आएगी या एक दिन छोड़ के एक वीडियो आएगी, दो दिन छोड़ के वीडियो आएगी। कभी कभार मेरा शेड्यूल ऐसा हो जाता है कि मैं बिल्कुल टाइम नहीं निकाल पाता वीडियो बनाने के लिए, बट यस मैं ट्राई करूंगा इस बारी कि मैं एक दिन छोड़ के वीडियो मैं बनाऊं और आप लोगों के साथ शेयर करूं। आप लोगों का मुझे प्यार चाहिए, सपोर्ट चाहिए। आप लोग भी मुझे कमेंट करके बताते रहिएगा कि किस टॉपिक पे मुझे ज़्यादा ध्यान देना है। अगर मैंने कोई चीज़ मिस कर दी है तो आप मुझे कमेंट करके बताते रहिएगा रेगुलरली कि सर मुझे इसके बारे में भी बताइए कि ये क्या होता है, ये क्या होता है। तो मैं उनके ऊपर समझ के, अगर कोई चीज़ मुझे नहीं भी पता होगी तो मेरे को अगर आप सजेशन दोगे तो मैं ट्राई करूंगा आप लोगों के लिए उस इंफॉर्मेशन को ढूंढने का और आपके सामने एक ऑथेंटिकेटेड इंफॉर्मेशन रखने का, ताकि आप लोगों को समझ में आए कि चीजें किस तरीके से वर्क करती हैं। तो ये वीडियो बेसिकली आज मैंने इसी इंट्रोडक्टरी वीडियो एक ये बनाया था कि आज तक का जो जर्नी था हमारा यूट्यूब पे वो कैसा रहा और आगे का मैं क्या सोचता हूं अपने चैनल के थ्रू, किस तरीके से मैं चाहता हूं ज्यादा से ज्यादा लोगों को हेल्प करने का जो भी Government-e-Marketplace से जुड़े हुए हैं और अपना जो बिजनेस है ग्रो करना चाहते हैं। अच्छा लगता है कि जब मेरे को कोई बोलता है कि सर आपकी वीडियो देख के मैंने एक ऑर्डर ले लिया। कई कई ऐसे लोग भी मिले मेरे को जिन्होंने बोला कि सर आपकी वीडियो देख के मैंने दो करोड़ का बिजनेस कर लिया। काफी अच्छा लगता है और यही मेरे लिए मोटिवेशन है जितने ज्यादा लोगों को मैं हेल्प कर पाऊं। तो जल्दी स्टार्ट करेंगे इस सीरीज को और नई जल्दी मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।